दोस्तों सोसल मेडिया पर कुछ चाटू कारूं को जबाब देना बहुत जरूरी हो गया भगोडी ने पाकिस्तान से आने के बाद कुछ ऐसे पागल कुट्टू को छोड़ दिया कि जो भौकने का बिल्कुल बंद नहीं कर रहें भौकना उनको ऐसी खुजरी लग गई है पागल हो गई हो जबसे भगोडी के उपपर इतने सारे एक्षन हुए है भगोडी के सारे कारणाम को एक एक कर हम खोल कर यहां ला रहे हैं उनको ऐसा पागलपन चा गया है कि अब वो बौकला चुके है और वो बिल्कुल पागलपन में उतर चुके है आज जबाब दूगी उन सब को क्योंकि भईया लाइब नहीं आ पारी हूँ समझा नहीं मिलने के कारण में बहुत बिजी हूँ और इसलिए लाइब आके आप कामने सामनी जबाड नहीं दे पारी हूँ आपके सवाल कहते हैं पानी सरसे उपर चला जाता है तो सरसे उपर जा चुक है तो जबाब देना बहुत जरूरी बनता है वीडियो के माधम से आप लोगों को जबाब दे रही हो भवड़ी के चाटुगार आज पूरे वीडियो देखना और वो भी जो सीमा हैदर को सपोर्ट करते हैं और जो उसका विरोध करते हैं आप दोनु के लिए वीडियो है क्यों नहीं लाइब आ रहे हैं आपको साइस पता चल भी चुका होगा लेकिन फिर भी बता देती हूं मोविन मलिक सर की तव्यक्त खराब चल ली है उनके गले में थोड़ा खराश या इंफेक्शन टाइप का हो रखा डॉक्टर ने मना किया बोलने के लिए और या लाइब आने के लिए वैसे भी मोविन मलिक सर एक वकील है और अपने कानूनी पॉइंट्स को अदालत में रखते हैं बार-बार सोसल मेडिया पर इसलिए आते हैं क्यूकि हम लोग फोर्स करते हैं हम कहते हैं सर क्या अपडेट हैं तीजिए यह दीजिए पब्लिक के सामने क्योंकि हम तो फ़ों से फिर भी पता कर लेते हैं और बड़ेट देते अप तक आप लोग उपहुत उतस्वता रहती इसलिए हम रिक्वेस्ट करते हैं आप लाइब आयों सर लाइब आपके वह अपडेट देते हैं फिलहाल सर रेस्ट कर रहे और कानूनी लड़ाई तेजी से वह अंदर खाने लड़ रहे हैं और दूसरी बात जो लोग यहां पर आके बोलते हैं कुछ नहीं कर रहे हैं तो आप केवल वीडियो देखते हो हमें राय कमेंट में देते हो क्योंकि आप ही असली खिलाड़ी हो आप ही असली बात उपर रख रहे हो क्योंकि अगर आप कमेंट्स करके आप चीज़ों को आगी तक नहीं बढ़ाते हैं तो शायद हमारी बात आगी तक नहीं पहुंचती है लेकिन हम आप तक अपडेट को जाने के लिए एक एक चीज पर सर्च करते हैं, जानकारियां लाते हैं, इधर उधर से तमाम चीज़ों से निगल इंफॉर्मेशन लाते हैं, सर्च को आपके आगे वीडियो के माधिम से रखते हैं, क्योंकि हम भी जानते हैं, सोचल मेडिया प्लेट फॉर्मा और यूई फेक न्यूज हमें हाँ पर नहीं दे सकते हैं, मुझे कई लोग उने बोला है, कि यह जूट बोलती है, जूट बोलती है, मैं जानती हूँ, सीमा हैदर के सपोटर है, वो जाहिड सी बात है, यह चीज कहींगे, कहींगे, और कई लोग ने कहा ह और कि आप हमारा टाइम वेस्ट कर रही है, एक ही चीज बोल, बोलके हमें पकार रही है, तो भाया आप से हाँ जूट के रिक्वेस्ट करती हूँ, आप अपना टाइम में स्यूझ मत करे, अपने समय का उप योग करे, क्यूँकि हम आप तक कहे अनुसार काम नहीं करते हैं और जो चीजे सच होती उसको यहां तक आप तक लाते हैं आप यकीन मानो ना मानो क्यूँकि बात सच होती है आप अपने जज्जमेंट दे सकते हो लेकिन किसी को गंदे और अस्नील कमेंट्स नहीं कर सकते हो और भगवडी के कुछ चाहने वालू के अब वायर्ट लग चुक आप माननी अदालत तुम्हें देना पड़ेगा आपकी भाप ही है ना आप सपोर्ट करो हमने नहीं कहा अभी भी आप उसको सपोर्ट मत करो करो अदालत तुम्हें जबाब दो जो गंदगी मचा रहा है जो कहता है कि हम लोग गलत जूट बोल रहे हम जेल जाएंगे तो आप कफ उनसार नहीं चलते हैं अपने अनसार चलते हैं और सच किसांद चलते आपकी मरजी अदालत तुम्हें हमारे खिलाप केश करो लड़ाइन जगड़े करो फसाद करो करना वहां करो क्योंकि हमें आपका ये यहां जबाब सुनें आपकी राही लेने नहीं बैठे हम अपना काम करने बैठे हमारा एक ही लक्ष्य है जो इनलीगल भुषकर हमारे देश में बैठी है सीमा हैदर उसको उठाकर बाहर फेकना और दूसरा गुलाम हैदर को उसके बच्चे मिले पाकिस्तानी सिटीजन है उसने भारत सरकार से भारत के भारत के हाई बैठे है लुसके बाहरे जाएं और जो सच है वह सामने आये कई छीजा आ लेकर कि जीजें है अए से सीमा फेकनाथक्त मिहारे नहीं चाहरी है लाए उसने सीमा हैदर के क्या ब्रूमी का है भारत में आनकर यह क्या करना चाहती है अंधिर उसके लक्स कि इस करने के लिए हम रात दिन चीजु को एकठा करके आपके समख से लाते हैं आप सारा गुरु को बर कर दे तो आप कहते हो मापके मुताबिक चले सच को लाएं सच को लाएं सच भाईया यही है कि एक इंडीकल घुसकर और आई है और उसके लिए हमें रोज बात रखनी है बात पर फारत के लिए योटिक्षायएर्यानीै आप पर भरॉसा है इसके अलावा हम और तथि पर बहत नहीं करतें उसके और सच भौल रहे हैं मँगलत का साथ नहीं देएं तो हम एक ही चीज हैता कि अर्णे नहीं है कि अपनी अवाज को बुलंद रखना गुलाम है दर तक उसके बच्चों को पहुचाना हमारा लक्स है और जो यह महला सोशल मीडिया में बैठके गंदगी की दुकान खोल के बैठी है और जो यह गंद बचा रही है अपने से अधियूर के लड़के के साथ जो असलील हरकत है लाइब में बैठके करती है अपनी बच्चियों का ध्यान नहीं देती है तरह तरह की चीजा आपको दिख रही है इसकी बच्चियों की कैसी बरबादी हो रही है भारत में इस औरत को कोई फर्थ नहीं पड़ता फिलहाल दो दिनों से सीमा हैदर उकात में आई हुए आपन लिए उठाके देखना उसमें इसने कपड़े से कबर किया हुए और क्यूंकि वह टीबी में पथर मारके फोड़ा गया है इसको मारक उटाई में घर की बहुत सारी चीज़ें तोटती है साथ लेडी जो लगा हुआ है इसकी घर पर टूटा हुआ है और तो यूट्व पर उसके कारण यूट्व ने इसका विडियो रिमूब कर दिया और इसको एस ट्रैक दे रखी है लोग कहते हैं इतनी गंदे गाली गलोच अब सब दुका इस्तमाल करती है तो यूट्व पर बहुन लगा दिया और इसके घर में मारक उटाई हुई है जो छिपकली अंजली ब सब्सक्राइब करेंगे तो फिर से इनके उपर एक्शन लिया जाएगा आप देख रहे हो दो दिन से भगवाड़ी अपने अंदर के जहर को पी रही है अंदर अंदरी उगलतोरी है लेकिन प्यार प्यार में हसास कर कितना जो असलीरता करनी थी वह असलीरता इसकी थोड़ करके डालते तो मैं भी कहले रूपा जला सबर करो यार भारत के लोगों भारत में लीकल और धुसके आगे आपको लगता है कि आलू टमाटर प्यांज बेगन की तरह उठाके इसको फेक दें भाव गिर गये उठाके फेक दो सड़गे तो उठाके फेक दो अरे ये सीमा है है चार बच्चों के साथ आए ठोड़ा सा सबर करो और इंसान है तो आने दो अगस्तでは अगस्त बच्त कि पाफ यो बात बनाती में को इंसाफ मिले और गुलाम हें को इनसाफ मिले और यह औरस friend को मैधे zuरय को गलत मैसेज दे उस पर रोक लगे इसलिए अपने वाज को उठाती हूं आपकी इंटेंड मेंड के लिए आपको खुश रखने के लिए आप में वीडियो लेके नहीं आती हूं जो आप इस तरीकी के सवाल खड़े कर दितों बाकि जिन चाटू कारू ने मुझे गंदे कमेंड किया आप चिं तब से ट्रॉल तो नहीं कहोंगे क्योंकि मैं जिन्दगी में अभी ट्रॉल नहीं हूँ भी या किसी ने मेरे से कितने ही अपसब्द कह दिया मुझे अंदर से पता होता मैं अंदर खाने से हूं तो मुझे किसी का जज्जमेंट का फरक नहीं पड़ता है आप अपनी राय रखिए सही गलत जैसा भी आपने देखा होगा वैसे मैं जबाब कहां देती हूं इसका मतलब यह नहीं कि मैं आपके कमेंट्स पढ़ती नहीं जो ज्यादा ही ऐसे कमेंट्स होते हैं जिसे मुझे लगता है कि सामाजिक पूरा उपियोग करती हूं सोचल मीडिया प्लेटपों मैं हमेसा कहती हूं सच के साथ रहो सच के साथ लड़ो सच में डटे रहो मानती हूं बहुत सारी सब्सक्राइब नाव निया है उनके बेटे का नाम लिया है अब बात यह आती on saya जाज कभी सही है एक तरी किसे उस भाया इसके सरपे अगर तुझे लिए पता नहीं जराज सावी तरे उपर वह हो गया ना तो गई वpeASON गई गई तु करती जा असलीलता हम तेरी असलीलता का परदाफास करते रहेंगे फिल्हाल मुझे कई लोग ने कमेंड किया है कि दिदी इसके बच्चे प्राबलम हैं उनको सुरुप्षित रखो उसके लिए अक्सन लिया गया है बच्चो का मेडिकल होगा बच्चो की सारी जाचे होंगी सब कुछ होगा और जो जम लोग पर पासको एक्ट के अंतरगत केस हुआ है पासको एक्ट का मतलब बच्चा अगर माइनर है छोटा है और उसके उपर दिकत है तो जिसके उपर भी इधाराये लगती हैं उसकी जमानत नहीं होती भाईया और उस बच्चे की गवाही मायने नहीं रखते हैं यह केस है मेरे पास अभी भी एक लड़की उसने अपने ताउ पर ऐसी फिजिकल उसका वो लगाया था बोल नहीं सकती हाँ पर तो फिर अभी भी वो ताउ जी 90 साल की जिनकी उम्र है वो जेल में ही सड़ रहे हैं तब में वहारा है तीती बाज़कूर अब मैं यहां आगए अब आज लगभग 6-7 साल हो गए ताउ जी अभी भी जेल में हाट पेसेंट हैं फिर भी जेल में तो समझ लीजिए कितनी सब्सक्राइब करें तो इसको बहुत जल्दी कानून सबक सिखा देगा और हम तो सिर्फ इसलिए रोज एक ही कॉंटेंट लाते हमारे लिए से निकालना बहुत जरूरी हो गया क्योंकि जिस तरीकी से महला गंदगी करते हैं जिस तरीकी से जबाब देती है भारत के लोगो को हम लोगों को इसकी जो हरकत है उसको हम भारत में कभी भी सक्सेज नहीं होने देंगे काम्याब नहीं होने देंगे हम यहां चैनल चलाने नहीं आते जो आपने कमेंड किया ना इनको अपना चैनल चलाना अपना पैसा बनाना है तो आख फोड़के देख लो चैनल में जा और मैं जानती हूं जब बात जजबे की होती बात हम सच के लिए रखते हैं तो पबलिक को भरोसा होता है वरना अपने सिर्पे के हम कानूनी डंड़ा घुस्वाएंगे जो आप लोग कमेंड भी जह लें और लोग की दिक्कते भी हम दिन भर खोज भीन करके आपके लिए आपको नफरत हमारी सकल से क्योंकि हम सीमा है दर का विरोध करते हैं हमारे देश में इनलीगल गुस्कर आई इसकी वज़े से हमारे भारत की संशिक्रति गंदी हो रही है तो क्यों नहीं बोले भाई आप होते कौन हैं हमें सुतंत्र अधिकार है अपने देश में बैठे इ सब्सक्राइब करते हैं अंत में कुछ रोगों नहीं से कमेंट किये थे इसको बहुत बड़े राजनीतिक दलू का हाथ है सरकार का हाथ है तो आप से सपष्ट कहां दूं किसी का भी हाथ नहीं है इस औरत के सर पे हाँ छोटे मोटे तपके के गुंडे लफंडर अवारा कि कुछ पैसे वाले लोगों का हाथ हो सकता है लेकिन सरकार और राजनीतिक कभी भी सपोर्ट नहीं करते बड़े लेबल पर यह मोदी जी योगी जी मेरी सुनेंगे तो इसका मोदी जी योगी जी को जैसी पता चलेगा तो इसका पता उसी समय साप हो जाएगा तो थैंक्यू कमेंट करें नेक्स ट्राइम मेरा वीडियो देखना चाहते है तो चैनल को करें सस्क्राइब जल्दी जल्दी बोला है क्योंकि वीडियो धंबी हो जाते आप परेशान हो जाते तो मैनेज कर लीगेगा थैंक्यू सो मच तह दिल से धरिया